Congress के पूर्व विधायक Brihaspat Singh हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं। ये जो नतीजे निकले हैं इनको लेकर क्या कहेंगे?
नमस्ते। छत्तीसगढ़ की जनता जो जनादेश दिया है वो सर्वोद्धार है, जनता ही सर्वोपरि है। सरकारें आते जाते रहते हैं, आ, पार्टी बद, किस, कभी इस पार्टी का कभी उस पार्टी की सरकार आते जाते रहते हैं, विधायक मंत्री आते जाते रहते हैं, बदलते रहते हैं, सरकारें बदलती रहती है। जनता वही है और इसे जनता को मैं सादर प्रणाम करता हूं आपके माध्यम से।
जी जी, क्या ये जो इतनी बुरी हार हुई है उसको लेकर क्या कहेंगे? किसको जिम्मेदार मानते हैं?
जनता ने, जनता ने जो निर्णय लिया वही निर्णय लिया जो उनको समझ में आया, क्योंकि congress के लोग जो दूसरे के ऊपर ठीकरा फोड़ रहे हैं, ये सामंतशाही प्रवृत्ति जब तक समाप्त नहीं होगा congress को फिर से आने में दिक्कत जाएगा, क्योंकि आगे सर पे चुनाव है और गंभीरता से इसको अध्ययन करना चाहिए। congress में जब एक साल पहले से congress के लोग ही, congress के मंत्री, विधायक, जिम्मेवार नेता congress के खिलाफ खुलेआम जहर उगल रहे थे, congress के विरोध में बोल रहे थे और भाजपा के प्रोजेक्ट कर रहे थे, उसी समय congress ने अगर कार्रवाई कर दी होती तो शायद ये दिन देखने को नहीं मिला होता।
कौन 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 प्रोजेक्ट कर रहा है?
आप याद करिए कि एक साल पहले, छह महीना पहले, जब congress का एक कैबिनेट मंत्री टी एस सिंहदेव साहब पंचायत मंत्री से इस्तीफा देते हैं और ये आरोप लगाते हैं कि छत्तीसगढ़ के सात लाख आवास का पैसा, प्रधानमंत्री आवास का पैसा सरकार ने नहीं दिया है, और जिसको लेकर सदन से लेकर सड़क तक और हर congress के सांसद और विधायकों को घर घेरने का काम किया और भाजपा के प्रोजेक्ट में भाजपा पक्ष माहौल क्रिएट किया और congress को नुकसान करने का काम किया, उसी समय अगर congress ने संज्ञान में लेकर कार्रवाई तत्काल कर दिया होता तो शायद ये नौबत आज नहीं आई होती। दूसरी बात बता दूं, जब छत्तीसगढ़ में अधिवेशन हुआ congress का और पूरे देश के नेताओं ने इकट्ठा हुआ कि पूरे देश के माहौल हम छत्तीसगढ़ से क्रिएट करेंगे, छत्तीसगढ़ मॉडल लागू करेंगे, ऐसा लोगों ने कहा। और जब खड़गे जी, सोनिया जी, प्रियंका जी, राहुल जी, सब लोगों ने कहा कि छत्तीसगढ़ की सरकार बहुत अच्छा काम कर रही है, छत्तीसगढ़ की जनता से जो हमने वादा किया था हमने पूरा किया। और चार दिन बाद इस सारे चीजों को डिप्टी सीएम ने चैलेंज करके टीएस सिंहदेव ने कहता है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि छत्तीस में से बारह वादे हमने पूरा किया है, ऐसा कह के पूरे नेताओं को चैलेंज कर दिया है। इसके बाद भी congress ने डर, पता नहीं किन परिस्थिति में कार्रवाई करने में डर गई, कार्रवाई नहीं की। अगर उस दिन कार्रवाई हो गया होता तो शायद आज ये दिन congress को देखने को नहीं मिला होता। तीसरी बात आपको बता दूं, लगातार congress ये बोल रही है कि हम congress के विधायकों को टिकट देंगे, सिटिंग एमएलए हैं उनको जिनके पक्ष में अच्छे रिपोर्ट आ रहे हैं, और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके टीएस सिंहदेव साहब भोपाल में ये कहते हैं कि आधे विधायकों के टिकट काट दिए जाएँगे, तब से डर के मारे, देखिए कि नाम तो था नहीं कौन आधे हैं, तो सारे के सारे विधायक क्षेत्र दो तीन महीना से छोड़कर लगातार अपने नेताओं के पीछे दौड़ना चालू कर दिए दिल्ली और रायपुर। तब से क्षेत्र पूरी खाली हो गई और भाजपा को खुल के काम करने का मौका मिला। वहाँ से लगातार Congress को नुकसान हुआ, उस पर कोई रोक नहीं लगाई गई। उस समय भी अगर कार्रवाई हो गई होती तो ये शायद नौबत नहीं हुआ। अगली बात आपको बता दूँ, प्रधानमंत्री जी की रायपुर में सभा हो, रायगढ़ में सभा होता है और हमारे राज्य के डिप्टी सीएम ये कहते हैं, जब पूरे हमारे Congress के लीडरान ने, सारे नेताओं ने एक ही आरोप लगाते हैं कि मोदी जी लगातार जहाँ भाजपा की गैर भाजपा की सरकार है वहाँ पक्षपात कर रहे हैं, सौतेला व्यवहार कर रहे हैं, छत्तीसगढ़ में हमारे पैसे रोक रहे हैं, छत्तीसगढ़ के लगातार लगातार उन्होंने आ, परेशान कर रहा है, ये आरोप लगाते हैं। और हमारे डिप्टी सीएम खुलेआम मंच पे ये बोलता है कि जितना उम्मीद था उससे ज्यादा मोदी जी ने मदद किया है, कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। तो साहब जब इतना अच्छा आपका काम कर रहा है, आप खुद बोल रहे हो कि Congress खराब है और भाजपा बहुत अच्छा काम कर रहा है, तो आपको जनता क्यों वोट देगी? बात सवाल ये उठता है। इसके बाद भी कार्रवाई नहीं होता है, कार्रवाई न करके बल्कि उनको डिप्टी सीएम आप बना देते हो और सीईसी में केंद्रीय चुनाव समिति मेंबर बना देते हो, जिसके कारण उन्होंने बदले के भाव से 22 विधायकों की टिकट काट दी और 15 जो जीतने वाले थे उनको काट दिया आपने। जो जीत के बीजेपी आई, अगर ये 15 एमएलए भी 22 में से अगर 15 भी जीत के आए होते तो आज आपकी सरकार होती, लेकिन ऐसे लोगों का आपने का कोई अनुशासनात्मक कार्रवाई नहीं किया। ये हाईकमान की बहुत बड़ी चूक थी। ऐसे गड़बड़ करने वाले और प्रभारी जो जिम्मेवार होता है दूसरे राज्य से, इसलिए प्रभारी बनाया जाता है कि नेताओं में अगर कोई गड़बड़ी है किसी तरह का, अगर आपस में विरोधाभास है तो समन्वय बनाने का काम करे, जो गड़बड़ करे उसको ठीक करने का काम करे। वहाँ हमारे प्रभारी सिर्फ राय सरगुजा संभाग में जाकर टीएस सिंह से ड्राइविंग कराती थी और खुद सामने बैठ के फोटो शूट कराती थी।
कौन कौन?
आ, मैं, हमारे शैलजा मैडम जो प्रभारी छत्तीसगढ़ की बनाई गई, फोटो शूट करा रही थी, हीरोइन की तरह जैसे बॉम्बे से कोई फोटो शूट कराने आया है वैसा फोटो शूट करा रही थी। इसका प्रभाव ये गया सरगुजा संभाग में, सरगुजा संभाग की जनता को ये लगा कि ये फिर से सामंत साहों राजा महाराजा के हाथ में सत्ता सौंपने आई है, ये हुकूमत अंग्रेजी हुकूमत की तरह फिर से हो जाएगा, इसलिए सरगुजा संभाग के लोगों ने उसको चौदह बटा जीरो का रिजल्ट देकर भेज दिया।
लेकिन सर्वे रिपोर्ट के आधार पर तो टिकट बांटी गई, ये कहा जा रहा है।
कहीं कोई सर्वे रिपोर्ट नहीं था। शैलजा मैडम ने सारे लोगों को गुमराह की, यहाँ के प्रभारी ने गुमराह करने काम की, और जैसे किसी फिल्म में डायरेक्टर लोग हीरो को प्रोजेक्ट करते हैं ना, वैसे टीएससी को प्रोजेक्ट करने में रह गई और बाकी कोई काम नहीं की। अगर हमारे जैसे पुनिया जी की तरह का अनुभवी लोग हुए थे तो आज हमारी छत्तीसगढ़ में फिर से सरकार होता।
टीएस सिंहदेव की तो रिपोर्ट तो अच्छी थी ना, मतलब
टीएस सिंह की रिपोर्ट ये थी कि जनता का कि बोर्ड लगाए थे हर जगह जनता कि टीएस सिंहदेव वोट मांगने न आए, पांच साल में पांच दिन भी अपने विधानसभा में नहीं रहे, सीएम के चक्कर में घूमते रहे। तो सबसे पहले अगर रिपोर्ट के आधार पर निगेटिव रिपोर्ट टीएस सिंह का था, सबसे पहले टीएस सिंहदेव का टिकट काटना चाहिए था और बाकी बाद में लोगों को काटना चाहिए था।
अभी थोड़ी देर पहले आप कुछ आरोप लगा रहे थे कि अमित शाह से टीएस सिंहदेव की मुलाकात, कुछ कह रहे थे।
ये तो सबको मालूम है, आपने टीवी चैनलों में देखा है, उन्होंने खुद भी स्वीकार किया सरगुजा संभाग की Congress की बैठक में कि हमने Congress के और भाजपा के बड़े नेताओं से मिला है, अमित शाह से उनकी फाइव स्टार होटल मीटिंग हुई है और तब से लगातार टीएस सिंहदेव Congress के खिलाफ लगातार षड्यंत्र कर रहे थे और षड्यंत्र करने में कामयाब हो गए।
क्या? लेकिन इससे हासिल क्या होता? मतलब सरकार ही जाती इतना तो उनको पता हो, होगा ना कि तो किसको नुकसान पहुंचाना चाहते थे? अगर आपके आरोप आप लगा रहे हैं तो क्या लगता है?
वो कहावत है ना कि आ, आ, ये, ये आ, 2003 की कहानी आपको बताऊं मैडम। 2003 में अजीत जोगी से उनकी तीन साल तक नहीं बनी, अंतिम उन्होंने वित्त आयोग का अध्यक्ष बना दिया और जब वित्त आयोग का अध्यक्ष बनाया तो अजीत जोगी ने मुझे बात करने के लिए भेजा था और उनसे मैंने बात की, आज भी आमने सामने पूछवा लेना। तो उन्होंने एक बात कहा था कि अगर अजीत जोगी Congress के विधायक चुनाव जीतकर आते हैं तो अजीत जोगी को मुख्यमंत्री बनने से कोई नहीं रोक सकेगा और अजीत जोगी मुख्यमंत्री बन जाते हैं तो हमारी राजनीतिक भविष्य खत्म हो जाएगा। इसलिए मैं Congress के लोगों को जीतने वाले को टिकट नहीं देने दूंगा और अगर टिकट मिल भी गया तो किसी भी कीमत पे जीत के नहीं जाने दूंगा, क्योंकि अगर वो चुनाव जीतते हैं और सीएम बनते हैं तो मेरा राजनीतिक भविष्य खत्म हो जाएगा। इसी तरह से लगातार Congress हाईकमान ने भूपेश बघेल को छत्तीसगढ़ में प्रोजेक्ट करता रहा और ऐसा लगा कि फिर से सीएम उसी को बनाएंगे। इसी का परिणाम ये भुगतना पड़ा कि इनको हुआ। और जहां तक कहते हैं ना कि सीएम अगर अजीत टीएस सिंह होते तो छत्तीसगढ़ सरगुजा संभाग के सब सीट जीत जाते, ये बात उन्होंने कहा, इसलिए लोगों ने नाराज था।
हम्म। हाँ, ये उन्होंने कहा है।
अगर इतनी ही अगर होता साहब सरगुजा के लोगों से प्यार तो चौरानवे वोट से नहीं हारते। इनके खानदान वाले, इनके पूर्वज लोग राजा महाराजा हुआ करते थे। राजा महाराजा का एक भी गुण इनमें नहीं है। ये तो शोषक वर्ग के तरह हैं, ये जनता की शोषण करते हैं और इसलिए जनता ने इनको सबक सिखाया है। अब सोचो ना, एक महाराजा होकर चौदह सीट की चैलेंज कर रहे हो और चौरानवे वोट से आ रहे हो, विधायक नहीं पहुंच पा रहे हो। तो ये सिर्फ हाई कमान को डरवाने की बात है कि हम चौदह सीट के नेता हैं, चौदह सीट जिता देंगे, हरा देंगे, छत्तीसगढ़ जिता देंगे, हरा देंगे। ये छत्तीसगढ़ में ये इस तरह के अफवाह और एक माहौल पैदा बड़े नेताओं को पटा के दिल्ली तक बात पहुंचाने काम करते हैं। मैं तो हाई कमान से मिलने जा रहा हूं और राहुल जी से मिलूंगा, खड़गे जी से मिलूंगा, संडे को निकल रहा हूं दिल्ली के लिए, सभी नेताओं से मिलूंगा और ये बोलूंगा कि ऐसे जो लोग गड़बड़ करने वाले हैं, Congress को धोखा देने वाले हैं, इनको कान पकड़ के Congress से बाहर करो, नहीं तो लोकसभा चुनाव में फिर खामियाजा भुगतना पड़ेगा।
आप कुछ कह रहे थे औकात वाली बात।
छत्तीसगढ़ की जनता ने सबको अपनी बात बता दी कि आपकी क्या हैसियत है। जनता सर्वोपरि होता है, आप अच्छा जनता से व्यवहार करोगे आपको सर हवाई जहाज में उड़ा देगा और जनता जहां उसे गड़बड़ करोगे कान पकड़ के नीचे उतार देगा। ये तो
तो क्या आपको लगता है कि जो मंत्री वगैरह हैं उनको क्या घमंड हो गया था?
छत्तीसगढ़ की जनता ने बता दिया कितना उसका घमंड था या कितने प्यारे थे।
तो ये है Brihaspat singh और उनका कहना है कि उनका, उनका आरोप है कि टीएस सिंहदेव जो है वो अमित शाह से मुलाकात उन्होंने की थी और उसके बाद से ही ये एक तरह की शतरंज बिछाई गई थी ताकि भूपेश बघेल दोबारा सीएम न बन पाए और Congress पार्टी बुरी तरीके से हार जाए। उनका ये भी कहना है कि जो कुमारी सैलजा है वो केवल फोटो शूट करने में रह गई और दूसरी तरफ अगर हम बात करें तो उनका ये भी कहना है कि वो दिल्ली जाएंगे, खड़गे जी से मुलाकात करेंगे और वो ये मांग करेंगे कि कान पकड़ के टीएस सिंहदेव को पार्टी से बाहर निकाला जाए। बहरहाल अगर हम बात करें तो Brihaspat singh इसके पहले भी अपने बयानों को लेकर लगातार छत्तीसगढ़ की सियासत में चर्चा में रहे हैं और इन बयानों के बाद एक तरह से और छत्तीसगढ़ Congress की राजनीति में भूचाल भी आ सकता है। कैमरा पर्सन राजन के साथ ममता लांजेवार, News18 Chhattisgarh.